नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel exam status में। तो दोस्तों, पिछली वीडियो में हमने computer के कुछ क्वेश्चंस किए थे, तो उस वीडियो में हमने 50 क्वेश्चंस कर लिए थे। तो आज आगे आज हम इस वीडियो में आगे के क्वेश्चंस कंटिन्यू करेंगे, तो वीडियो को ध्यान से देखिएगा दोस्तों, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। इससे पहले दोस्तों Exam Status को सब्सक्राइब जरूर कर, कर देना आप। तो चलिए शुरू करते हैं। हमने 50 तक पहले कर लिए थे, तो यहाँ पर अब हम इक्यावनवा क्वेश्चन देखते हैं डायरेक्ट कि कौन सा है। तो इक्यावन क्वेश्चन हमारी स्क्रीन पर आ चुका है दोस्तों। तो चलिए, लोकल एरिया नेटवर्क में निम्न में से किस मद का प्रयोग नहीं किया जाता है? तो दोस्तों सभी बताइए कि लोकल एरिया नेटवर्क में निम्न में से किस मद का प्रयोग नहीं किया जाता है। साथ के साथ दोस्तों आंसर करिए, करते रहिएगा मेरे साथ में, बाद में कमेंट बॉक्स में कर बताइएगा ज़रूर कि आपके कितने क्वेश्चन सही हुए हैं, कितने गलत हुए हैं। तो यहाँ पर इसका आंसर हो जाएगा बी मॉडेम, बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, computer के डाटा सीपीयू से परिधि यंत्रों को अंतरण किसके माध्यम से प्राप्त किया जाता है? जल्दी से आंसर करिएगा दोस्तों। और 52 का यहाँ पर computer पोर्ट्स, यहाँ पर बिल्कुल राइट आंसर बी हो जाएगा दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, एक ही समय पर दोनों दिशाओं में डाटा भेजने के लिए कौन सी डाटा संचार विधि प्रयुक्त की जाती है? जल्दी से दोस्तों आंसर करिएगा। तो यहाँ पर दोस्तों डी फुल डुप्लेक्स यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अनेक घरेलू उपकरणों में निर्मित छोटे और सस्ते computer किस प्रकार के होते हैं? तो छोटे computer बताने हैं आपको किस प्रकार के होते हैं, यहाँ पर computer के टाइप बताना है। तो यहाँ पर सी ऑप्शन माइक्रो computer बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उस युक्ति को क्या कहा जाता है जो computer आउटपुट को टेलीफोन लाइनों पर प्रेषित करने के लिए रूपांतरित करती है? तो 55 का आंसर करिएगा दोस्तों जल्दी से। तो यहाँ पर दोस्तों सी मॉडेम यहाँ पर बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा सूचना प्रौद्योगिकी की शब्दावली का भाग है? तो यहाँ पर राइट आंसर होगा दोस्तों डी उपयुक्त सभी प्रोटोकॉल, लॉगिंग और आर्ची, यहाँ पर सभी राइट आंसर है। डी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा सर्च इंजन नहीं है? तो आपको बताना है सर्च इंजन, इंजन कौन सा नहीं है, जल्दी से आंसर करिएगा दोस्तों। तो यहाँ पर गूगल भी एक सर्च इंजन है और अल्टा विस्टा भी एक सर्च इंजन है और आरकुट ये भी एक सर्च इंजन है। तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा हमारा C science direct. Next question है, संचार नेटवर्क जिसका प्रयोग बड़ी संस्थाओं द्वारा प्रादेशिक, राष्ट्रीय और वैश्विक क्षेत्र में किया जाता है।
तो यहाँ पर बी राइट आंसर हो जाएगा, W A N WAN. Next question है दोस्तों, computer निम्नलिखित में से कौन सा कार्य नहीं करता है? तो computer कौन सा कार्य नहीं करता है यह आपको बताना है यहाँ पर। तो दोस्तों डी अंडरस्टैंडिंग ये computer का काम नहीं है, बाकी इम्यूटिंग, प्रोसेसिंग, कंट्रोलिंग यह सभी computer के कार्य हैं। डी यहाँ पर बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट सिक्सटी क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा हार्डवेयर का उदाहरण नहीं है? तो हार्डवेयर कौन सा नहीं है यह आपको यहाँ पर बताना है। तो यहाँ पर ऑपरेटिंग सिस्टम यह एक सॉफ्टवेयर है, हार्डवेयर नहीं है। डी यहाँ पर बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा इंटरनेट संबंधी पद नहीं है? तो इंटरनेट से संबंधित कौन सा यहाँ पर नहीं है यह आपको बताना है दोस्तों। बिल्कुल ही सिंपल क्वेश्चन है दोस्तों, और सी इसका राइट आंसर हो जाएगा प्रिंटर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा स्टोरेज माध्यम नहीं है? तो स्टोरेज माध्यम कौन सा नहीं है जहाँ पर स्टोर नहीं किया जाता है डाटा को? यह भी बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन है दोस्तों, आप सभी इसका राइट आंसर कर सकते हैं। और यहाँ पर सही आंसर जो होगा वो होगा डी, कीबोर्ड यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, computer के संदर्भ में सॉफ्टवेयर का क्या अर्थ है? तो सॉफ्टवेयर क्या है दोस्तों यह आपको बताना है। तो यहाँ पर बी computer प्रोग्राम्स। तो दोस्तों सॉफ्टवेयर जो है वो एक computer का प्रोग्राम है दोस्तों, जिसके द्वारा यहाँ पर कार्य किया जाता है। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक निबल कितने बिटों के बराबर होता है? जल्दी से दोस्तों आंसर करिएगा। और यहाँ पर दोस्तों जिसने भी सी आंसर किया है वो बिल्कुल राइट है, चार। नेक्स्ट क्वेश्चन है सिक्सटी फाइव, निम्नलिखित में से सबसे तेज, सबसे बड़ा और सबसे महंगा computer कौन सा है? Important क्वेश्चन है दोस्तों, और ये अक्सर पूछ लेते हैं और बिल्कुल लड्डू क्वेश्चन है दोस्तों ये। तो इसका आंसर आप सभी को करना है दोस्तों। यहाँ पर राइट आंसर होगा दोस्तों डी सुपर computer, सबसे तेज, सबसे बड़ा और सबसे महंगा computer है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पहले से ऑन computer को रीस्टार्ट करने को क्या कहते हैं? तो computer को रीस्टार्ट करने की प्रक्रिया को क्या कहेंगे यह आपको बताना है, जो कि पहले से ऑन है उसको। तो यहाँ पर डी वार्म बटिंग बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा सिस्टम यूनिट का भाग है? तो यहाँ पर सीपीयू, बी यहाँ पर बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा हार्डवेयर है, सॉफ्टवेयर नहीं? तो हार्डवेयर बताना है आपको, इनमें से हार्डवेयर कौन सा है दोस्तों। तो एक्सेल भी एक सॉफ्टवेयर है, प्रिंटर ड्राइवर यह भी एक सॉफ्टवेयर है और ऑपरेटिंग सिस्टम भी एक सॉफ्टवेयर है, जबकि कंट्रोल यूनिट डी यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा ईमेल से संबंधित शब्द नहीं है?
ए पावर पॉइंट यहाँ पर बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंटरनेट पर सर्वर से सूचना प्राप्त करने के computer के प्रोसेस का अर्थ निम्न में से कौन सा है? सेवेंटी क्वेश्चन दोस्तों, और यहाँ पर डी डाउनलोडिंग यहाँ पर बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, computer पर आरोपित ज़्यादातर त्रुटियाँ किस कारण होती है? डेटा प्रविष्टि में त्रुटि, इसके कारण दोस्तों दोस्तों यहाँ पर ज़्यादातर त्रुटियाँ होती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, computer का सबसे महत्वपूर्ण भाग है। ये तो सभी को पता होगा दोस्तों, ए सी पी यू यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, एक हज़ार चौबीस बाइट बराबर है, तो एक हज़ार चौबीस बाइट बराबर एक के बी, डी यहाँ पर बिलो बिल्कुल राइट आंसर किलो बाइट, एक किलो बाइट बराबर एक हज़ार चौबीस बाइट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सारे computer ओं में लागू होती है। सभी computer में दोस्तों मशीनी भाषा का प्रयोग होता है, सी यहाँ पर बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दस लाख बाइट्स लगभग होती है, तो सी मेगा बाइट्स यहाँ पर बिल्कुल राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में सुपर computer परम का निर्माण हुआ। Important क्वेश्चन है दोस्तों, इसको अच्छे से याद कर लीजिएगा। तो यहाँ पर दोस्तों डी पुणे यहाँ पर बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, computer में विंडो एक प्रकार है, तो दोस्तों विंडो एक सॉफ्टवेयर का काम करती है, ए बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से समस्त संग्रहण उपकरण है सिवाय, तो किसको छोड़कर बाकी सभी समस्त संग्रहण उपकरण है? तो यहाँ पर प्रिंटर के अलावा सभी संग्रहण उपकरण है दोस्तों। संग्रहण से यहाँ पर दोस्तों इंटरनल स्टोरेज की बात हो रही है, तो प्रिंटर स्टोरेज नहीं करता है, बाकी सभी करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रथम पीढ़ी के computer प्रयोग करते थे, तो पहली पीढ़ी के computer में क्या प्रयोग होता था यह आपको बताना है। तो यहाँ पर ए ऑप्शन वैक्यूम ट्यूब का प्रयोग करते थे, यहाँ आंसर सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सी डी एस का आकार कैसा होता है? सी गोल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सॉफ्टवेयर के लिए एक अन्य शब्द है, तो सॉफ्टवेयर को हम प्रोग्राम बोल सकते हैं, सी यहाँ पर बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, डी टी पी का पूरा रूप है, डी टी पी की फुल फॉर्म बतानी है दोस्तों यहाँ पर, तो यहाँ पर डेस्कटॉप पब्लिशिंग यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डी ओ एस डॉस का पूर्ण रूप क्या है? डॉस का फुल फॉर्म बताना है दोस्तों, और Important क्वेश्चन है, नोट कर लीजिएगा आप सभी। तो राइट आंसर होगा C, disk operating system. Next question है, जे डी बी सी इसका सूचक है, तो जावा डाटाबेस कनेक्टिविटी यहाँ पर right answer C. L A N LAN किसका लघु रूप है? लैन की फुल फॉर्म बतानी है दोस्तों। तो यहाँ पर ए लोकल एरिया नेटवर्क बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। computer संक्षिप्ताक्षर केबी का सामान्यतः पूर्ण रूप है। केबी की फुल फॉर्म बतानी है दोस्तों यहाँ पर। तो यहाँ पर सी किलोबाइट आंसर राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ईमेल का विस्तृत रूप है। तो ईमेल दोस्तों, ईमेल की फुल फॉर्म बतानी है। तो यहाँ पर राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा बी इलेक्ट्रॉनिक मेल। ई का मतलब यहाँ पर इलेक्ट्रॉनिक होता है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, computer मेमोरी में रहता है डाटा प्रोग्राम। डी यहाँ पर बिल्कुल राइट आंसर. नेक्स्ट क्वेश्चन 89, पहला ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस किस कंपनी ने बनाया था? तो 89 का दोस्तों डी जीरोक्स यहाँ पर बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड उदाहरण है। तो माइक्रोसॉफ्ट किसका उदाहरण है? माइक्रोसॉफ्ट वर्ड। तो यहाँ पर डी एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर का उदाहरण है, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है दोस्तों ये माइक्रोसॉफ्ट वर्ड। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रोलॉग भाषा विकसित हुई। तो सन बतानी है आपको प्रोलॉग भाषा कब विकसित हुई थी, इसकी खोज कब की गई थी। तो यहाँ पर ए ऑप्शन उन्नीस सौ बहत्तर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्लॉग शब्दों को शब्दों का संयोजन, शब्द ब्लॉग शब्द को शब्दों का संयोजन है। तो 92 का दोस्तों सी वेब ब्लॉग यहाँ पर बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन 93, यह computer का वह भाग है जिसे कोई छू नहीं सकता। तो हम computer के किस भाग को नहीं छू सकते हैं यह आपको बताना है और सभी इसका बिल्कुल राइट आंसर करेंगे। तो डी यहाँ पर राइट आंसर, सॉफ्टवेयर को हम छू नहीं सकते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसे computer का पितामह कहा जाता है? अक्सर दोस्तों पूछा जाता है, इंपॉर्टेंट है और सभी को पता भी होगा। यहाँ पर बी राइट आंसर हो जाएगा चार्ल्स बेबेज। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंटीग्रेटेड सर्किट चिप पर किसकी परत होती है? तो यहाँ पर ए सिलिकॉन बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, नोट कर लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आधुनिक डिजिटल computer में किस पद्धति का उपयोग किया जाता है? तो यहाँ पर ए द्विआधारी अंक पद्धति बिल्कुल राइट आंसर ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस computer भाषा का प्रयोग वाणिज्यिक कार्यों में किया जाता है? तो व्यापार के लिए दोस्तों जो कंपनी वगैरह में काम होता है बेसिकली उसमें कौन सी भाषा प्रयोग की जाती है वो आपको बताना है। तो यहाँ पर सी कोबोल यहाँ पर बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फोरट्रेन, एल्गोल, पास्कल आदि भाषाओं को सिखाने के लिए किस भाषा को नींव का पत्थर कहा जाता है?
बी बेसिक यहाँ पर बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, भारत में रेलवे के अंतर्गत सर्वप्रथम कंप्यूटरीकृत आरक्षण व्यवस्था कहाँ लगाई गई? तो दोस्तों रिजर्वेशन के लिए जो computer लगाया गया था रेलवे द्वारा, वो सबसे पहले कहाँ लगाया गया था यह आपको बताना है। तो यहाँ पर ए नई दिल्ली बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है और आज का अंतिम क्वेश्चन है दोस्तों, कौन सा सॉफ्टवेयर शब्द संसाधन में प्रयोग किया जाता है? डी ये सभी page maker, word star, M S Word सभी सॉफ्टवेयर में, ये सभी सॉफ्टवेयर हैं दोस्तों। तो डी आंसर बिल्कुल सही हो जाएगा। और दोस्तों सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा Exam Status को, और वीडियो पसंद आई तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, और दोस्तों बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि नेक्स्ट जब हम वीडियो डालें तो आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।